नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राहु के अशुभ प्रभाव। दोस्तों, जब आपके जीवन में राहु के अशुभ प्रभाव रहते हैं या फिर राहु आपके कुंडली में खराब स्थिति में विराजमान होते हैं तो आपको अपने जीवन में कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है और राहु की वजह से आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी आती हैं। जैसे कि आपके करियर में ही प्रॉब्लम आती है, आपके जीवन में प्रॉब्लम आती है और आप कभी-कभी डिसीजन नहीं ले पाते, भ्रमित रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। अगर आपके भी कुंडली में राहु गलत भावों में विराजमान हैं तो आपको अपने जीवन में ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो हम आपको बताने वाले हैं। या फिर आपके पास कुंडली नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर आपके साथ ये चीज़ें हो रही हैं तब भी आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि आपके जीवन में राहु का प्रभाव है, या फिर आपके घर में कोई भी सदस्य कोई ऐसी गलती करता है या फिर ऐसे लक्षण दिखते हैं तो समझ जाइए कि उसके ऊपर राहु का प्रभाव है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बता दें कि राहु किन किन भावों में गलत परिणाम देते हैं। तो अगर राहु आपके प्रथम भाव में, कुंडली के पहले भाव में राहु हैं तो आपको बहुत ही दिक्कत देखने को मिलेगा। दूसरे भाव में है, चौथे भाव में, पंचवें भाव में, सातवें, आठवें, नौवें, दसवें और बारहवें भाव में। इन भावों में किसी भी भाव में अगर राहु विराजमान है तो आपके जीवन में ये सारी समस्याएं देखने को मिलेगी जो हम आपको आगे चलकर बताने वाले हैं। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी भी व्यक्ति के कुंडली में राहु अशुभ स्थिति में विराजमान है या फिर खराब हैं तो व्यक्ति को अपने जीवन में देखने को मिलेगा कि आप आपको नशे की लत लग सकती है, जैसे कि आप ड्रिंक करना शुरू कर देंगे। और दूसरा कारण ये है कि अगर राहु खराब है तो आपके घर के जो देहरी है तो दबे या फिर खराब स्थिति में देखने को मिलेगी, टूटा फूटा रहेगा। और जो आपकी घर की सीढ़ियां हैं वो गलत दिशा में रहेगी, और या फिर गलत दिशा में ना रहेगी तो आपकी जो सीढ़ियां हैं वो टूटी फूटी रहेंगी। तो इसको हम राहु दोष समझते हैं या फिर राहु खराब स्थिति में रहते तब ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं।
तीसरी स्थिति क्या है कि अगर आप आपके कुंडली में राहु खराब स्थिति में है तो आप छोटी-छोटी बातों को लेकर चिढ़ने लगते हैं या फिर छोटी-छोटी बातों को लेकर काफ़ी ज़्यादा बड़ा इशू बना लेते हैं, या फिर आप आपको अपने घर के वॉशरूम, टॉयलेट गंदा या फिर टूटा फूटा देखने को मिलेगा। अगर आपके घर में या फिर आपके ऊपर राहु का प्रभाव है, आपकी कुंडली में राहु खराब स्थिति में विराजमान है। उसके बाद अगर राहु खराब स्थिति में है तो आप कहीं ना कहीं से किसी न किसी तरीके से जादू टोना, तंत्र मंत्र इत्यादि के अंदर आ सकते हैं या फिर इत्यादि के चक्कर में पड़ सकते हैं। राहु के खराब होने की वजह से आपके दिमाग में कई बार बार-बार विचार आते हैं और कई बार आप बार-बार निर्णय को बार-बार बदलते हैं और आपको पानी, आग और ऊंचाइयों से ज़्यादा डर लगता होगा, या फिर आप किसी न किसी के ऊपर विश्वास करना नहीं जानते। ये चीज़ें मतलब कि आप क्या है कि अगर राहु आपकी कुंडली में खराब स्थिति में है तो आप आसानी से किसी के ऊपर भरोसा नहीं करते या फिर भरोसा करना जानते ही नहीं हैं। और साथ ही आपको कहीं ना कहीं से डरावनी स्वप्न आने शुरू कर देते हैं। जैसे कुछ लोगों को डरावने स्वप्न आते रहते हैं, तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अगर आपके कुंडली में राहु खराब स्थिति में है तो आपको अचानक शरीर में अकड़न शुरू देखने को मिलेगी। कभी-कभी आपकी शरीर जो बॉडी है अकड़ जाती होगी। जिन जातकों के जीवन में राहु का बुरा प्रभाव है तो आपको देखने को मिलेगा कि आपके जो फालतू के दुश्मन हैं वो कहीं ना कहीं से आपके पास या फिर आपके फालतू के दुश्मन बन जाते हैं बिना मतलब के। और साथ ही जो राहु से प्रभावित है, बुरे राहु से प्रभावित हैं, तो आप बेईमानी या फिर धोखेबाजी भी सीख लेते हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु गलत प्रभाव में है या फिर गलत स्थिति में विराजमान है तो आपको कहीं ना कहीं से सिर में चोट के निशान रहेंगे या फिर बाद में लग सकते हैं। घटना भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है, मतलब आपके साथ कई बार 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 एक्सीडेंट वगैरह दुर्घटना घटती हैं। साथ ही घर में पारिवारिक जीवन में बार बार लड़ाई झगड़े आपको देखने को मिलेगा। किसी न किसी तरह से आप ही वजह बन सकते हैं। दिमाग में आपके अंदर भ्रम पैदा रहेगा, मतलब आप किसी भी चीज़ को लेकर भ्रमित रहेंगे। कोई भी अगर डिसीजन लेना हो या फिर मतलब कि कुछ भी करना हो तो आप काफ़ी ज़्यादा भ्रमित रहते हैं कि करें कि ना करें, ये ऐसा मतलब सोचने सोचते भी काफ़ी ज़्यादा, ओवर थिंकिंग भी काफ़ी ज़्यादा आपके अंदर रहती है। अगर आपके जीवन में राहु गलत प्रभाव में है या फिर गलत स्थिति में है तो तो आप यहाँ पर मांसाहारी भी देखे जा सकते हैं। मतलब आप पे मांस मछली भी खा सकते हैं या फिर उनका सेवन कर सकते हैं या फिर करते होंगे। तो ये चीज़ें आपके जीवन में देखने को मिलेगी अगर आपके कुंडली में या फिर किसी भी प्रकार से राहु खराब स्थिति में रहेगा। हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि जिन जिन भावों में राहु अगर बैठे हैं, अगर फर्स्ट हाउस में, सेकंड हाउस में, आपके फोर्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में, सेवन्थ हाउस में, एट्थ हाउस में और नाइन्थ, टेंथ, ट्वेल्थ हाउस में अगर राहु विराजमान है तो आपको गलत ही परिणाम देखने को मिलेगा, कोई अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। अगर राहु आपके एट हाउस में विराजमान है तो दोस्तों आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, मतलब आपका जीवन बर्बाद भी हो सकता है, लेकिन आप जादू टोना के अंतर्गत भी जा सकते हैं। अब क्या होता है कि अगर आपके जीवन में प्रॉब्लम आती है तो उसका सलूशन भी रहता है। तो जैसे कि आपके कुंडली में राहु प्रभावित है तो उसके उपाय भी हैं कि उसको कैसे शांत करें या फिर कम करें, तो उसका उपाय भी हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में।
दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि राहु एक सांप है और जिस भी घर में राहु बैठता है, जिस भी कुंडली में किसी भी भाव में अगर राहु बैठता है तो उस भाव से अगर कोई कुछ बोलता है आपको तो आप बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। तो अगर हम आपको उपाय भी बताते हैं कि अगर आप राहु को कम करना चाहते हैं या फिर अपने लाइफ को बदलना चाहते हैं तो बिल्कुल आप उपाय कीजिए, आपको कुछ ना कुछ राहत देखने को मिलेगी। तो अगर आपकी कुंडली में राहु खराब है तो दोस्तों हम बता दें कि सबसे पहले आपको क्या करना है कि
आपको शनिवार के दिन व्रत रखना चाहिए अगर आपकी कुंडली में राहु खराब है तब। दूसरा उपाय है, अगर आपको अपने जीवन में राहु के प्रभावों को कम करना है या फिर शांत करना है तो दूसरा उपाय ये है कि आपको अपने घर के मंदिर में राहु यंत्र की स्थापना करिए और नियमित विधिवत रूप से उसकी पूजा करिए, विधि विधान से करिए, जिससे कि आपको अच्छे रिजल्ट प्राप्त हो और काफ़ी ज़्यादा राहु के प्रभाव को कम किया जा सकता है और आपको अपनी लाइफ में भी सुधार देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।